जब हम छोटे बच्चे होते थे तो अक्सर हम तितलियों के पीछे भागते थे और हम दबे पांव जाते थे, पर इससे पहले कि हम तितली के कहीं आसपास भी पहुंच पाएं, वो तितली वहां से उड़ जाया करती थी। आज भी अगर हमारे किचन में एक कॉकरोच आ जाए तो हम झाड़ू लेके दबे पांव उस कॉकरोच के पीछे जाएं। हम दस फुट दूरी पर हैं, उस कॉकरोच को पता चल जाता है कि वह खतरे में है और वो वहां से भाग जाता है। इसे आप क्या कहेंगे? ना तो कॉकरोच में ना तितली में ब्रेन डेवलप्ड है या माइंड डेवलप्ड है। ये क्या है? ये इंस्टिंक्ट है। और इंस्टिंक्ट एक बहुत ही नन्हे बच्चे में भी होता है। बस हम इस चीज को समझ नहीं पाते। हम अक्सर सोचते हैं कि इतना छोटा बच्चा क्या जानेगा, बच्चे को क्या समझ में आता होगा। और इसलिए घर में जो भी बातें चल रही होती हैं, भले ही कई बार आपने मुंह ही नहीं खोला, पर आप कॉन्स्टेंटली कई कई ऐसे मदर्स जो कि थोड़ा डिप्रेस्ड सी रहती हैं, उन्हें डिप्रेशन नाम की कोई बीमारी नहीं है, पर वो डिप्रेस्ड सी रहती हैं, तो चांसेस इस बात के हैं कि उनका कोई बच्चा या बच्ची उस डिप्रेशन को अपने अंदर ले लेगा। कैसे लेता है वो? इसी को हम इमोशनल ब्लॉक कहते हैं। बचपन में आपने जिन भी स्थितियों को देखा है, और ये एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है जो मेरे सामने लोग लेकर आते हैं, अक्सर कम उम्र की लड़कियां जो अपना करियर बनाना चाहती हैं वो ये प्रॉब्लम लेकर आती हैं कि पता नहीं क्यों मैं इतना ट्राई करता हूँ, मैं इतना ट्राई करती हूँ और मेरी मेहनत में भी कहीं कमी नहीं है और मैं सब कुछ अपना बेस्ट करने की कोशिश करती हूँ, फिर मैं सक्सेसफुल क्यों नहीं हो पाती, ये उनका सवाल रहता है। और मैं जवाब में एक ही बात पूछती हूँ कि तुम अपनी माँ के बारे में बताओ, क्या तुमने बहुत छोटी उम्र से ये देखा है, ये महसूस किया है कि तुम्हारी माँ में पोटेंशियल तो खूब है, परंतु किसी भी कारण से, आप उसका कारण पारिवारिक बता सकते हैं, सांस्कृतिक बता सकते हैं कि यही कल्चर है, यही परिवारों का कल्चर है, जमाना ही ऐसा था, कुछ भी आप दे दें, रीजन कुछ भी दे दें, पर नेट रिजल्ट ये है कि उस माँ में जो टैलेंट्स थी, जो खूबी थी, जो भी कुछ था, उसे सराहा नहीं गया, बल्कि उसे कदम कदम पर डिस्करेज किया गया, उसे एक तरीके से बिठा दिया गया कि नहीं नहीं नहीं, हमारे परिवारों में ये सब नहीं चलता, ऐसा नहीं होता, वैसा नहीं होता। और वह जो माँ है उसके अंदर की वो जो दबी हुई फीलिंग्स है, अक्सर एक न एक बेटी अपने अंदर उस चीज को बहुत छोटी उम्र में ले लेती है। इंस्टिंक्टिवली, माँ ने भले ही मुंह से कभी ना कहा हो कि मैं परेशान हूं और मैं इतना कुछ कर सकती हूं, मुझे क्यों दबाया जाता है, मुझे क्यों नहीं मौका दिया जाता, माँ हो सकता है कभी भी इन बातों में से कुछ ना कहे, परंतु बच्चा तो फिर भी इंस्टिंक्टिवली उस चीज को ले लेगा। इंस्टिंक्ट क्या होता है? इंस्टिंक्ट छोटे से छोटे jeev jantuo में भी होता है, ये कुदरत की देन है। और इंस्टिंक्ट का मतलब आपको कुछ सीखने की जरूरत नहीं है, आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, बिना सोचे, बिना जाने, बिना सीखे समहाउ आपको ये समझ में आ गया, आपने भाप लिया कि हो क्या रहा है। तो एक बहुत छोटा बच्चा, और जैसा कि मैंने आपको कहा कि लड़कियां अक्सर इस तरह की प्रॉब्लम को लेकर आती हैं, यंग गर्ल्स 24-25 साल, इवन लेटर 30-35 साल तक भी इस प्रॉब्लम को लेकर आती हैं कि हमारे पास वो सारा पोटेंशियल और टैलेंट होते हुए पता नहीं हम क्यों नहीं आगे बढ़ पा रहे। और वो इसलिए आगे नहीं बढ़ पा रहे क्योंकि उन्होंने जाने अनजाने में अनकॉन्शियसली, उनको यहां से कुछ नहीं पता, परंतु उन्होंने अनकॉन्शियसली अपने मां की फीलिंग को अपने अंदर ग्रहण कर लिया और अब ये जिम्मेदारी बन जाएगी इस लड़की की कि वो उस गांठ को खोले और उस फीलिंग को वो सॉर्ट आउट करे और उसे जाने दे। इस चीज को सीखने के कई तरीके हैं और इस चीज को यदि व्यक्ति सीखना चाहे तो वो एक दिन, दो दिन, चार दिन, आठ दिन में सीखने वाली चीज नहीं है, क्योंकि हमें ये याद रखना पड़ेगा, पहले तो हमें देखना पड़ेगा कि इस तरह का ब्लॉक उस लड़की में आया कहां से। जैसा कि मैंने आपको बताया, उसने छुटपन में बार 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 कुछ चीजों को देखा है और रिपीट होते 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 अब वो बैठ गया, जहन में बैठ गया, सबकॉन्शियस माइंड में बच्चे के बैठ गया। जो चीज रेपिटेशन से बैठती है, बार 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 वही चीजें देखना, वही चीजें सुनना, भले हमारा ध्यान कहीं और है, हम तो बच्चे थे, हम खेल रहे थे, परंतु फिर भी बच्चा इधर उधर से उस फीलिंग को इंस्टिंक्टिवली ले लेता है और रेपिटेशन के माध्यम से लेता है। रोज उन्हीं स्थितियों को देखता है, रोज उसी तरह की बातें सुनता है, रोज उसी तरह के बिहेवियर्स को देखता है। अब वो उस बच्चे के अंदर सबकॉन्शियस हो चुकी है और एक सबकॉन्शियस पैटर्न बन चुका है जो कि इस बच्ची के, भले वो 20 साल की हो, 15 साल की हो, 20 साल की हो, 25 की हो, 30 की हो, 35 की हो, अगली पीढ़ी तक जा चुकी है। और अब ये पैटर्न अपना रंग दिखाने लगा है और उस पैटर्न के रहते चीजें ठीक नहीं हो सकती। अब उसको चेंज करने के लिए आपको वही तरीका अपनाना पड़ेगा जिस तरीके से पहले आपने अपने अंदर उस ब्लॉक को लिया। जब आपने ब्लॉक को लिया, आपको तो पता भी नहीं था कि आप किसी ब्लॉक को ले रहे हैं, आपको नहीं पता था, आप तो छोटे बच्चे थे, खेल रहे थे, कूद रहे थे, कुछ भी कर रहे थे। वो तो क्योंकि आपके आसपास चलता जा रहा था, चलता जा रहा था, चलता जा रहा था, तो इंस्टिंक्टिवली आपने उसको ग्रहण कर लिया, वो आपका हिस्सा बन गया। रेपिटेशन। आज आपको रिपीटेडली अपने आप को कुछ प्रोसेसेस करके, कुछ तरीके अपनाकर, आपको कुछ बातें सीख कर अपने अंदर वो परिवर्तन लाना पड़ेगा। आप सोचे मैं एक दिन कर लूं, दो दिन कर लूं, चार दिन कर लूं, आठ दिन कर लूं, हो जाएगा। कर तो लिया, कर तो लिया, चार दिन किया, आठ दिन किया, एक महीना किया, कुछ तो नहीं हुआ, नहीं होगा। आपको रिपीटेडली रिपीटेडली कुछ बातों को सीख कर, समझ कर अपने अंदर कुछ परिवर्तन लाने होंगे। और अगर आप वो परिवर्तन ले आए तो 100% वो ब्लॉक आपके अंदर से 100% क्लियर होगा और आपके लिए सफलता के सारे दरवाजे खुल जाएँगे। पर आप हमेशा की तरह जैसे शुरू से करते आए हो, वैसे ही आज भी करते आओ, बस कुछ अच्छी बातें सुन ली, अच्छा अच्छा ऐसा होता है, अच्छा अच्छा, बस उसको प्रैक्टिस करने के नाम पर आप कुछ नहीं करते, और करते भी हैं तो चार दिन आठ दिन प्रैक्टिस करके छोड़ देते हैं। तो इस उम्मीद में मत रहिए कि कुछ भी आपके लिए बदलेगा। अगर आप वही वही करते रहेंगे जो आप हमेशा से करते आए हैं तो आपको रिजल्ट्स भी वैसे ही मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको रिजल्ट्स अलग तरह के मिलें तो आपको कुछ अलग तरह से करना भी होगा। अगर आपको इस तरह के वीडियोस अच्छे लगें तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने मिलने वालों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा।